कि नमस्कार सात्यों राजिस्थान इंस्टिट्यूट के ओनलाइन प्रेटफॉर्म पर आपका स्वागत एवं अभिनंदन है सात्यों हमारा बाल विकास का आज जो है लास्ट लेक्चर है जिसमें आज हम बात करेंगे भासा के विकास के बारे में कि बच्चा कैसे जो है भासा का डेवलपमेंट करता है लेंग्विज का किस परकार जो है डेवलपमेंट बच्चे में जो है धीरे धीरे होता है तो आज यहाँ पर मैं दो मनोव एग्यानिकों के बारे में जानूँगा जिन्होंने जो है भासा वेकास के बारे में परिवासा हैं दी थी तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ स्वीट्स के बारे में देखिए स्वीट ने यह आपर यह definition दी थी कि भासा जो है विचारों की अभिव्यक्ति का क्या एक माध्यम है तो भासा के द्वारा जो है विचारों को अभिव्यक्ति किया जाता है तो यह आपको ध्यान रकना है स्वीट ने क्या परिवासा दी थी कि भासा जो है विचारों को विचारों को बच्चा जो है प्रिकट करता है जिसे हम क्या कहेंगे यहाँ पर लेंग्वेज कहते हैं तो यह स्वीट्स की परिवासा है नेक्स्ट यहां पर बात करूँगा मैं पिलेटो के बारे में पिलेटो ने क्या कहा कि विचार जो है हमारी आत्मा की क्या होती है मूख बातचीत होती है जब यह हमारे होटों से बाहर आती है तो एक ध्धनी का रूप ले लेती है जिसे ही हम क्या कह देते हैं भासा कहते हैं तो विचार जो हमारे मस्तिस्क में बनते हैं वो हमारे जो विचार होते हैं वो हमारे होटों से बातचीत के रूप में बाहर निकलते हैं जो कि एक ध्वनी का रूप लेते हैं जिसे ही हम क्या कहते हैं लेंग्वेज कहते हैं तो यह परिवाषा के सकी थी पलेटों की ये परिवाषा थी देखिए पर में बता देता हूं कि जितने भी मनोविझ्ञाने के जिनोंने परिवासाइं दी हैं ये exam में कम पूशी जाती है परिवासाओं के बारे में questions जो है कम आते हैं तो आपको ज़्यादा tension नहीं लेनी है यदि आपको ये परिवासाओं याद भी नहीं होती है तो आपको घवराना नहीं है इनको revise करते चलना है चाहे याद हो या नहीं हो, आपको बार-बार रिवाइज करते चलना है, जैसे जैसे वीडियो में डालता चलू, साथ-साथ आपको पढ़ते चलना है, तो यहाँ पर next देखते हैं, भासा की हम विशेशताओं के बारे में जानेंगे कि भासा की क्या-क्या विशेशताओं होत होती है, भासा को हमारे environment से अर्जित किया जाता है, अर्जित किया जाता है, भासा को हम सीखते हैं, भासा अर्जित होती है, ना कि जनमजात, ऐसे question पूछे जाते हैं, कि भासा जनमजात होती है, अर्जित होती है, खतन तर्क के जो है option दे देते हैं, उनमें पूछा जाता ह है कि भासा अर्जित होती है वासा जनमजात होती है तो ऐसे इन तर्कों से आपको पता लगाना है यहां पर ध्यान रखना है भासा कैसी होती है अर्जित होती है दूसरा पॉइंट यहां पर आपको ध्यान रखना है कि भासा एक सामाजिक उपागम होता है देखिए सामाजिक उपागम कैसे होता है कि हमारे समाज में हम जो आपस में बातचीत करते हैं वो language के द्वारा ही की जाती है इस वज़े से हम कह सकते हैं कि भासा जो है एक सामाजिक उपागम होता है नेक्स्ट पॉइंट यहां पर आप देखेंगे कि भासा वातावरन की उपा हैं देखिए इसका मतलब क्या है कि भासा को हम अपने आसपास के वातावरन से सीखते हैं तो इस वज़े से हम कह सकते हैं कि भासा वातावरन की उपज है हमारे आसपास जो है हम देखते हैं उनका ही हम अनुसरन करके भासा को सीखते हैं इस वज़े से हम कहते हैं कि भासा जो है वातवरन की क्या होती है उपज होती है नेक्स पॉइंट यहां पर भासा की हम देखेंगे भासा की विशेजताओं में कि भासा परिवर्तन सील होती है देखिए बिन बिन चेत्रों में बिन बिन बासा होती है आप पूरे र अलग अलग भासाएं देखने को मिलेगी चाए छेतरी वासाएं हो चाए राज्य वासाएं हो softly आलग मिलेंगी हर राज्य電 Kiss प्रिवर्थ निसील होती है यह आपको ध्यान रखना है next point यह बहणा को होता है वह कर रुण यह सब्ससेदा प्रवावित होता है is इसका मतलब है कि आप जिस छेत्र में जाएंगी वहां पर भासा आपको अलग-अलग देखने को मिलेगी तो भासा का स्वेरूप जो होता है वो छेत्र विशेष पर डिपेंड करता है तो यह कुछ भासा की विशेषता हैं थी जो आप से एक्जाम में कथन तर्क के द्वारा पूछी जा सकती हैं कि इनमेंसे कितने कथन सत्य हैं तो इनमेंसे आपको कथन दिये जाएंगे एक अद्व कथन जो है उनमेंसे गलत दे दिये जाएगा तो वहीं पर आपको फसाने की कोसिस करेगा इस वज़े से आपको साब्धानी से इनको ध्यान रखना होगा हो नेज्ट यहां पर हम बात करेंगे भासा विकास का मनोविज्ञान थो अब बाद के बारे में मनोविज्ञान क्या कहता है लेंगैज के डवल्लीप्मेंट के बारे में सॉक्ट नोसी से साइकलोजी की दृस्टी से हम देखें किस परकार बहसा को लेंगेज का डवलपमेंट हुआ है कि देखिए बहसा जो है हर बालक जो है तीन प्रोसेज के बश्म के ज़री चीज़ को जानने की इच्छ धा neighborhoods को मतलब किसी भी छीज को जानने की इच्छा तो जिग्यासा जो है सबसे पहले बालक में होती है जब अपने परिवार के सदस्यों को बालक जो है बोलते हुए देखता है तो उसकी भी जिग्यासा होती है कि मैं भी कुछ बोलूं तो यह जिग्यासा सबसे पहले बालक में पैदा होती है उसके बाद यहां पर अनुकरन जिग्यासा के बाद अनुकरन अब जैसे ही उसको जो है कुछ सीखने की इच्छा होगी बच्चे को तो उन चीजों का जो है अपने जैसे अपने परिवार के बड़े जो लोग बोलते हैं कुछ भी वहासा बोलते हैं तो बच्चा जो है उनको देख करके अनुकरन करने लग जाता है तो अनुकरन के द्वारा सीखने का प्रियास करता है तो यहां पर यह भी ध्यान रखना है कि भासा के विकास में अनुकरन का भी जो है यहां पर महत्पून योगदान होता है नेक्स्ट पॉइंट है अभ्यास तो यहां हम देखेंगे अभ्यास का क्या रोल है न देखे कहते हैं कि करत करत अब्यास के जण्मत ऊफिछी सोजान कि अध्यास क्या करता चलेगा रिख्षा जैसे मान glimpse उसने सीकर मा certified तो बार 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 जो प्षरन करता रेंगा यहां ऐसे फिर मामा सीक जाएगा ऑ सब्सक्राण करे पहले सबसे पहले बालक में क्या होगी जिग्यासा होगी जिग्यासा होगी तो किसी भी चीज का जो है अपने परिवार की सदस्यों को देख करके अनुकरन करने लग जाएगा उनके सब्दों को पकड़ने लग जाएगा और उनका अनुकरन यहाँ पर करने लग जाएगा उस सबसे पहले जिग्यासा उसके बाद फिर अनुकरन करता है और लास्ट में उसका बार-बार अभ्यास करता है अभ्यास के द्वारा ही वह भासा का जो है अपने जो है मस्तिस्क में जो है भासा के द्वारा ही विचार प्रकट कर लेता है तो इस प्रकार बालक में जो है भासा क कास के कुछ ब्यभारिक सौपान होते हैं, वो कौन-कौन से होते हैं, सौपान का मतलब होता है step, चरण, तो कौन-कौन से चरण है, जिनके द्वारा बालक में भासा का यहां पर विकास होता है, देखते हैं, फॉर्स्ट यहां पर step आपको ध्यान रखना है, क्रंदन का मतलब क्या होता है रोना बच्चा सबसे पहले क्या करता है रोता है जैसे बच्चे के जनम होता है तो आपने देखा होगा बच्चा रोने लग जाता है क्रंदन करता है तो क्रंदन के द्वारों वो अपने विचारों को यहां पर प्रिकट करने का प्रियास करता है तो रोने के द्वारा बालक जो है सबसे पहले अपने विचारों को पर कट करने का प्रियास करेगा उसके बाद बालक जो है जब पांस से छह महीने का हो जाता है तो उसके बाद वो बलबलाने लग जाता है आ, इ, उ, ए, ऐ, ऐसे सब्दों को वो सीखने लग जाता है, बोलने लग जाता है, उसके पश्चात यहां पर जो है, बारे से बढ़ा, जैसे जैसे बारे महीने से बढ़ा होते जाता है, चोविस महीने, दो साल के आसपास बालक जो है, यहां पर सब्दों को मिला करके बोलने लग जाता है, अर्तात उसमें भासा का विकास यहां पर दो साल के बालक में होने लग जाता है, तो यह आपको यहां पर ध्यान रखना है, सबसे पहले यहां पर करंदन होगा, बालक करंदन करेगा, उसके पस्चात बालक जब 5-6 महीने का हो जाता है, तो बलबला ने लग जा थार्ड इस्टेप यहां पर है अनुकरण तो बालक जो है जब 9-11 महीने का आयू का हो जाता है तो अनुकरण के द्वारा ही सब्दों को बोलने का प्रियास करता है 9-11 महिने का बालक जो है यहां पर अनुकरन के द्वारा क्या करेगा सब्द बोलने का यहां पर प्रियास करता है तो यह आपको ध्यान रखना है सबसे पहले यहां पर करंदन बलबनाना अनुकरन इन सब्दों का बालक जो है अपने जीवन में जो है यहां पर इनका यूज कर अब देखिए यहां पर हम देखेंगे कि किसी भी बालक में जो है वासा विकास के बारे में कुछ मैध्पूर्टेंट बॉइंट है वह आपको ध्यान रखना है किसी भी बालक में भासा विकास के लिए सरवादिक मैध्पूर्ण क्या होते हैं सब्द कोज बंडार होते हैं मत कर पाता है जो बालक जो है अपने सब्दकोष भंडार का सही तरह से इस्तमाल कर लेता है वो आसानी से भासा को सीख जाता है तो यह आपको ध्यान रखना है कि किसी भे बालक में भासा विकास के लिए सरवादिक क्या होता है मैध पून्ट सब्दकोस भंडार का विकास है जो कि उसके भासा विकास को ठीक तरह से कर पाता है नेक्स्ट यहां पर मैंने आपको बताए था कि भासा विकास के कुछ बयवारिक सोपान जो थे सबसे पहले बालख में जो एक करंदन करने लगता है उसके बस्चाज बलबलाने लग जाता है और सबसे लाश्ट में आपर अनुकरन करता है तो इन तीन प्रॉसेज के द्वारा बालक में भासा का विकास यहां पर होता है तो यह भासा विकास के कुछ बभारीग सवपान या स्टैप्स होते हैं जिनके दौरा वालक में भासा के वकास आसानी से हो जाता है तो यह इस टैप्सित आपको याद रखने है नोट्स मैंने साथ साथ आप जो है पढ़ते रहें तो जैहिंद जैभारत